हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कोर्ट में चार्जशीट दाखिल होने के बाद कितने दिनों के बाद एक्यूज्ड को सम्मन भेजे जाते हैं। ये कानून की कुछ ऐसी छोटी-छोटी जानकारियां हैं जिनमें ज़्यादातर लोग कंफ्यूज रहते हैं और सही आंसर नहीं दे पाते। तो आज मैं आपको इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप चार्जशीट के बाद कोर्ट आपको कितने दिनों के बाद सम्मन भेजेगा, आई मीन कोर्ट में किस तरह से इसकी कार्रवाई होती है। जब कोर्ट में फाइनल रिपोर्ट लगती है, अगर वो रिपोर्ट चार्जशीट के रूप में लग रही है तो कोर्ट में वो एक्सेप्ट होगी पहले तो। जब एक्सेप्ट हो जाएगी तो उसके बाद कोर्ट में एक तारीख तय कर दी जाएगी कि उस तारीख के दिन ये एक फ़ाइल कोर्ट में पेश होगी, पहली तारीख कोर्ट में पड़ेगी। तो जो भी आठ दस दिन, पंद्रह दिन या बीस दिन के अंतराल पर रिसीव होने के बाद कोर्ट में जो भी तारीख आएगी उस तारीख पर ये फ़ाइल कोर्ट में पेश होगी। ठीक है, न्यायालय उसको देखेगा। और यहाँ पर क्या है कि जो अदालत होगी उसको देखेगी और वो आदेश करेगी कि इनको सम्मन भेजे जाएं। ठीक है, तो उस मामले में देहाती भाषा में, आई मीन एक सिंपल भाषा में इसलिए आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप सही तरीके से समझ पाएँ। तो जब सम्मन का आदेश कर दिया जाएगा कि भाई इनको सम्मन भेजे जाएं, तब वहाँ से सम्मन भेजे जाएंगे, यानी कि जो तारीख पड़ेगी उस तारीख पर आदेश होगा कोर्ट का और उसके बाद सम्मन का आदेश होगा, तब सम्मन भेजे जाएंगे। अब जब दूसरी तारीख होगी तब अगर आपने सम्मन रिसीव कर लिए तो पंद्रह बीस दिन के अंतर पे होगी, सम्मन रिसीव कर लिए तो आप कोर्ट आएँ और कोर्ट में पहले अपने आप को सरेंडर करें, अपनी ज़मानत करें और ज़मानत कराने के बाद आप कोर्ट में अपना पक्ष रखें। तो उसके बाद का प्रोसीजर मैंने कई वीडियो में आपको बताने की कोशिश की है, तो आप इससे रिलेटेड वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएंगी, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपने ये समझ लिया कि कोर्ट में चार्जशीट दाखिल होने के तुरंत बाद आपको समन नहीं भेजा जाता है, बल्कि एक तारीख डिसाइड होती है, उस तारीख वाले दिन मजिस्ट्रेट के सामने वो चार्जशीट पहुंचती है और उसके बाद मजिस्ट्रेट उस पर आदेश करता है कि इनको सम्मन भेजे जाएं, तब जो भी एक्यूज्ड हैं तब सम्मन उनको भेजा जाता है। तो ये एक तरीका है चार्जशीट के बाद एक्यूज्डों को सम्मन भेजने का। इसमें लगभग एक महीना या डेढ़ महीने तक का भी समय लग सकता है। सो गाइज़, ये था पूरा video. I hope you like this video. अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन हो या फिर मुझसे आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।